इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई साइड एफेक्ट होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी। और मेनिया के इलाज में किया जाता है, डाइजोडान दो टेबलेट को भोजन के साथ या बिना भोजन के हो सके तो रात में लिया जाता है, हालाकि इसे हर दिन एक तैय समय पर लेने की सलाह दी जाती है क्योंकि इससे शरीर में दवा के समान लेवल को बनाए रखने में मदद मिलती है। इसे अपने डॉक्टर द्वारा बताई गई खुराक और अवधी के अनुसार ले और अगर आप कोई खुराक लेना भूल जाते हैं तो जैसे की याद आये तुरंत लें। यह आवश्यक है कि डॉक्टर से बात किये बिना इस दवा को अचानक बंद न किया जाए क क्यूकि इससे आपके लक्षणों की अवस्था और भी खराब हो सकती है। हाला कि यदि आपको नियूरोलेप्टिक मेलिगनेंट सिंड्रोम यानि की NMS जिसे बुखार मासपेशी में अकड़न और बदली हुई कॉंशिसनेस या दौरों द्वारा पहचाना जाता है का दवा ब्लड प्रेशम में अचानक कमी ला सकती है। इसलिए अगर आप बैठे या लेटे रहे हैं तो धीरे धीरे उठना बहतर होता है। इससे चक्कर आने और नींद आने की समस्या भी होती है। इसलिए जब तक आप यह नजान ले कि यह दवा आपको कैसे प्रभावित करती है। तब तक ड्राइव न करें या कुछ भी ऐसा न करें जिसमें दिमाग को एक आग रखने की आवश्यक्ता हो। इस दवा से आपका वजन बढ़ सकता है। लेकिन एक स्वस्थ डाइट लेकर और नियमित रूप से व्यायाम करके अपनी लाइफ अस्टाइल को बद कोई असामान बदलाव होता है। आपमें नए या बिगरते जा रहे अवसाद या आत्मगती विचार के लक्षन दिखें तो अपने डॉक्टर को बताएं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को करके नोटिफिकेशन बेल आइकान पर क्लिक करें और और अल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।